हलो दोस्तों नमस्कार हलो दोस्तों नमस्कार आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अगर अभी तक इस रम कार्ड का पैसा आपके काउंट में नहीं आया है तो इसमें आप इस वीडियो में जानेंगे कि इसरम कार्ड के पैसा कब आएगा अगर पहली किस्त आपकी आ गई है तो दूसरी किस्त कब आएगी और अगर आपके इसरम कार्ड में कोई भी एरर आ रहा है तो उसका solution क्या है अभी अभी ये जो update आया दोस्तों तो मैंने सोचा आप लोगों को भी बता दिया जाए चलिए ह अगर सेम सरकार रहती है तो आपके एकाउंट में 100% दूसरी किस्त आनी है अगर सरकार बदल जाती है तो depend करता जो सरकार आती वो आपके एकाउंट पैसा भेजेगी या नहीं भेजेगी अगर उसके बाद आप health number यहाँ पे health line number भी आपको मिल जाता है जिससे आप content करके कि अपने अधार काउंट से कोई भी एक यहाँ पे health line number भी आपको मिल जाता है जिससे आप e-shram card में कोई भी problem आ रही है तो आप वहाँ पे उनसे content कर सकते हैं उनसे आप पोस्ट सकते हैं कि हमारे e-shram card में सर यह problem आ रही है पर उसमें एक condition आपको यह है जैसे आपके e-shram card ने bank error आ रही है या login नहीं कर पा रहे है अपना e-shram card जो your number डाल करके login नहीं कर पा रहे है any problem कोई भी problem आ रही तो उसका solution क्या है इस वीडियो में जानेंगे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से लिए दोस्तों आपसे हाँ जोड़के request करना चाहूंगा अभी तक चैनल subscribe नहीं कि दोस्तों प्लेज जाके चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा दोस्तों subscribe जरूर कर लिजेगा क्योंकि इस चैनल पर ऐसी ही जानकारी आपको मिलती ही रहेंगे चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां पर अपने computer से या अपने mobile से simple से अपना google chrome browser open कर लेना है then आपको यहां पर search करना है क्या search करना है कि gms.isrum.government.in जैसे आप इसको open करेंगे देख सकते हैं isrum.home तो आपको simple ऊपर वाली website पर click करना gms.esrum.government in वाले option पर किलिक करना है जैसे आप इस पर किलिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर इस वाले option पर किलिक करना होगा यह option आप देख सकते हैं इस पर आपको किलिक करेंगे जैसे इस पर आप किलिक करेंगे देख सकते हैं unorganized worker यहाँ पर आप अपनी problem का solution कर सकते हैं मैंने बताया था यहाँ पर एक help line number भी आपको मिल जाता है 14434 तो इस पर आप call करके अपनी ishram card के बारे में जान सकते हैं या कोई problem आती है तो आप उनको बता सकते हैं हमने आपको बताया कि 8 बजे से 8 बजे तक आप यह काम कर सकते हैं देन आपको क्या करना होगा उसके बाद आप देखेंगे अन ऑगनाईजबर का registered in ishram सिंपल से आपको इसी ishram वाले आप्शन पर click कर देना जैसे आप इस पर click करेंगे वाइन नमबर आपका जो वाइन नमबर होता वो वाइन नमबर डालना होगा फुल नेम, mobile नमबर, अब इस mobile नमबर से आप क्या बिलाँगे आपका mobile नमबर है किसी other का mobile नमबर है तो यहां पे से self अपना खुद का है तो self करेंगे, अगर other है तो other वाले option पे click कर लेंगे, then हम यहाँ पे gender वाले option पे click करेंगे, email अपनी डालेंगे, data birth डालेंगे, country सेलेक्ट करेंगे, state सेलेक्ट करेंगे, district सेलेक्ट करेंगे, then हम यहाँ पे, अब यहीं main बात यहीं प्याती देख सकते हैं, ishram recording registration and journal queries, आपको क क्या करना है, आपने ishram card में क्या करना, ishram card error आ रहा है, तो bank ifsc error है, मतलब आपके लगता है, bank ifsc error है, कोई दिक्कत, r ही आपके ishram card में login error है, other कोई दिक्कत है, pmsym and ps traders लेकर occupation, मतलब आपका जो occupation आपने select किया, वो error बता रहा है, तो आपको यहीं से सही कर लेना हुआ है, csc related कोई भी problem हमारे, तो आपको यहीं से, उसके बाद यहाँ देख सकते हैं, no item found, यहाँ पर, उसके बाद, choose upload document, यहाँ पर अपना document upload कर देना होगा, जिसके ishram card का upload any supporting document, maximum 1 mb का, ठीक, then आप यहाँ पर लिख सकते हैं, कि यह हमारे problem आरे, then request otp वाले option पर click करके, यहाँ से अपनी detail अधार card, ishram card में अपना change करा सकते हैं, दोस्तों कुछ इस परकार से करा सकते हैं, अपना ishram card में, उसके बाद हम बात करेंगे, यहाँ पे आपकी पहली किस्त आई है, पहली किस्त अगर आपकी नहीं आई है, तो उसमें कुछ error हो सकता, आपके ishram card में तभी इस दोसरी किस्त कम आनी है दोसरी किस्त दोस्तों जब सरकार यहां पर एलाउंस हो जाएगी कि इनकी सरकार बनी है तभी दोसरी किस्त आनी वाली जैसे अभी यहां पर पहली जो सरकार थी अगर उन्हीं की सरकार बनती है तो आपको 100% दोसरी किस्त मिलेगी अगर सरकार चेंज हो अब ही वीडियो पसंद आयी हो या आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके मिलेगा दोस्तोंर को सब्सक्राइब नयं जानकाहिक साथ तब